Hello students, class 7th exercise 6.5. Today we will learn in this exercise about Pythagoras property. Pythagoras property जहाँ लगती है उससे रिलेटेड क्वेश्चन हम इसमें आपको समझाने वाले हैं। ध्यान से देखिए। ए ट्री इज ब्रोकन, एक पेड़ टूट गया of a height of five metre, पाँच मीटर के हाइट के बाद पेड़ टूट गया फ्रॉम द ग्राउंड, जमीन से नीचे से, and its top touches the ground at a distance of twelve metre from the base of the tree. तो उसका जो ऊपर वाला हिस्सा है पेड़ के नीचे वाले हिस्से से बारह मीटर की दूरी पर वो ज़मीन को टच करता है। Find the original height of the tree, हमें उस पेड़ की ओरिजिनल हाइट बतानी है ट्री की। तो आप यहाँ देख रहे हैं ये रेड कलर वाला जो यहाँ मैंने यहाँ बना रखा है ये डायग्राम, ये रेड कलर वाला एक ट्री है जिसकी हाइट यहाँ से लेके यहाँ तक ये फाइव मीटर है, यहाँ से टूट जाता है और ब्रोकन हो जाता है यहाँ से, और जो ऊपर वाला हिस्सा है ये, ये टूट के इधर आता है इस साइड में। तो इसकी टोटल हाइट कितनी हुई, फाइव मीटर, ऊपर हमने एच ले लिया। तो यहाँ देखिए let height of tree A B, tree की हाइट यहाँ ए लिखा है यहाँ बी लिखा है, ये हाइट होगी इसकी H plus five metre. H तो हो गया A to D, H plus five हो गया डी टू बी, तो इन दोनों को मिला के हो गया H plus five metre. Here A D is equal to H metre, यहाँ ए से लेकर डी तक एच मीटर है। तो हमने पूरी हाइट को यहाँ भी लिखा है फाइव प्लस एच या एच प्लस फाइव। हमने पहले यहाँ नीचे फाइव लिखा है, ऊपर एच है तो फाइव प्लस एच हो गया, आप एच प्लस फाइव भी हो सकता है ये। तो अब देखिए इसको कैसे फाइंड आउट करते हैं। In right angle triangle A B C, अब A B C right angle triangle, A B C नहीं है ये है डी बी सी, तो इसको हम थोड़ा यहाँ ठीक करेंगे, यहाँ लिखेंगे हम D D B C, D B five metre, D से लेके बी तक फाइव मीटर है, बी सी ट्वेल्व मीटर, और अब हमें क्या ज्ञात करना है इसमें डी सी। तो यहाँ now D C square is equal to, D C जो है वो हाइपोटेन्यूज है, सबसे बड़ी भुजा होती है, हाइपोटेन्यूज का square sum of the square of its leg, इसके जो लेग हैं इसके स्क्वायर के बराबर होगा। H square is equal to five square plus twelve metre square. तो देखिए एच की जगह हमने लिखा है यहाँ D C D B square, ये डी बी हो गया, D B plus B C square, B C square, और डी सी की जगह डी सी लिखा है हमने, D B, D B five metre है तो five metre, B C twelve metre है, इसकी जगह ट्वेल्व मीटर आ गया। अब इनका स्क्वायर करेंगे हम, देखो D C square, D C square लिखेंगे, फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे one hundred forty four square metre.
नेक्स्ट लाइन में इन दोनों का सम करेंगे 169 square metre, DC is equal to 169 square metre. तो डीसी की वैल्यू क्या होगी, 169, 13 मीटर का स्क्वायर है, 13 मीटर को ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। अब ये स्क्वायर से स्क्वायर को हम काट देंगे ऐसे, तो डीसी की वैल्यू क्या आ गई, 13 metre. Now DC is equal to AD. अब जो डीसी है वो किसके बराबर है, एडी के बराबर है। तो ये कितना आया हमारे पास, डीसी 13 मीटर, तो एडी भी कितना हो गया, एच की जगह 13 metre. Hence height of tree A B, पूरी हाइट है A B is equal to A D plus D B, A D plus D B. तो ए डी की जगह क्या आया, 13 metre, A D 13 metre कौन सा आया, जो यहाँ पर हमारे पास ए डी है वही डी सी है। यहाँ देखो A D D C 13 metre, D B ये 5 मीटर, 13 प्लस 5 18 मीटर। तो अब इसमें ये देखिए कि ये पेड़ का हिस्सा किस तरह से टूट के नीचे आया, ये हम आपको दिखाएँगे यहाँ। ये देखिएगा, ये, ये वाला जो पेड़ है ऊपर वाला हिस्सा ये गिर के नीचे आ गया इस प्रकार से। आप ये देख रहे हैं, ये वाला हिस्सा, ये यही हिस्सा ऊपर है ये, तो ये वाला जो हिस्सा है ऊपर वाला, ये आफ्टर ब्रोकन ये यहाँ आ जाता है, ये जैसे आपको अभी हमने दिखाई है, ये समझ में आ गया होगा। तो this is equal to this. तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आगे देखिए question number 6, angle Q and R, angle Q and R of a triangle P Q R. P Q R के अंदर एंगल क्यू और आर, आर है 25 डिग्री एंड 65 डिग्री, ये 65 है, Q 25 R 65 degree. Write which of the following is true, इनमें से कौन सा ट्रू है। तो पहले हम इसको राइट Triangle प्रूव करते हैं। इन दोनों का सम 25 प्लस 65, यहाँ लिख के हम देख रहे हैं 25 65, इसको प्लस करेंगे 5 5 10, कैरी 1 6 और 2 8 और 1 90 डिग्री। इन दोनों का सम 90 है। अब 180 तीनों एंगल का सम होता है, इसमें से हम 90 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, 0 माइनस 0 0, 8 में से 9 सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, 18 माइनस 9 9, 90 डिग्री। तो ये वाला जो है ये 90 डिग्री का आ गया। आप देख रहे हैं, इसका मतलब ये एक राइट एंगल Triangle हो गया जो P पर राइट एंगल है। तो अब इसमें ये प्रॉपर्टी तीन दे रखी है, यहाँ कौन सा सही होगा। इसमें पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, इसके जो सामने 90 के जो अपोजिट होगा वो हाइपोटेन्यूज कहलाएगा। ये हाइपोटेन्यूज, इन दोनों में से एक बेस हो जाएगा और एक परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज क्या है यहाँ पर, क्यू आर, क्यू आर का स्क्वायर क्यू आर का स्क्वायर हमें इसमें देखना है कि क्यू आर का स्क्वायर कहाँ है इसके अंदर। हाँ, तो इसमें देखना है हमें सबसे बड़ी भुजा है क्यू आर का स्क्वायर। क्यू आर स्क्वायर यहाँ दिया हुआ है, देखिए क्यू आर स्क्वायर किसके इक्वल होगा, sum of its leg P Q square plus P R square. तो ये पी क्यू स्क्वायर है, ये आर पी स्क्वायर है, पी आर या आर पी सेम है। अब ये वाला जो सेंटेंस है ये हम यहाँ लिखेंगे ट्रू। अब बाकी देखिएगा क्या लिखा है इसमें, पी क्यू स्क्वायर ये है पी क्यू प्लस इस पी क्यू में क्यू आर इसको जोड़ दिया है परपेंडिकुलर के साथ हाइपोटेन्यूज, तो ये ट्रू नहीं है, ये फॉल्स है। यहाँ देखिए आर पी स्क्वायर, ये आर पी है, इस आर पी में इसको जोड़ दिया हाइपोटेन्यूज को, क्यू आर को, ये गलत है क्योंकि लेग्स के साथ लेग्स का स्क्वायर होगा, बेस और परपेंडिकुलर का स्क्वायर का सम हाइपोटेन्यूज के स्क्वायर के बराबर होगा। जो बीच वाला इसमें लिखा हुआ स्टेटमेंट ये ट्रू है, तो ये भी यहाँ फॉल्स होगा। ये समझ में आ गया होगा। ये पाइथागोरस प्रॉपर्टी है कि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो सबसे बड़ी भुजा का वर्ग होता है वो अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। Square of hypotenuse is equal to the sum of the square of its leg, इन दोनों के वर्गों के योग के बराबर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, ये टोटली रफ वर्क है। Question number seven, find the perimeter of the rectangle whose length is forty centimetre. यहाँ आप देख रहे हैं ये लेंथ 40 सेंटीमीटर दिया हुआ है and a diagonal is 41 centimetre, ये इसका डायगोनल है 41। तो रेक्टेंगल के जो ईच एंगल होते हैं ये 90 डिग्री के होते हैं, ये भी 90 है, ये भी 90, ये भी 90, ये भी 90। तो इसका हमें पेरीमीटर निकालना है। पेरीमीटर के लिए हमें लेंथ एंड ब्रेड्थ होना चाहिए, हमारे पास ब्रेड्थ नहीं है। तो यहाँ आप एक छोटा सा ये जो बीच वाला हिस्सा है राइट एंगल Triangle, हम इसको लेंगे। तो in right angle triangle A B C, A B C हमें ये लेना है, लेग्स, लेग्स का स्क्वायर लेना है हमें, ये भुजा हमें फाइंड आउट करनी है। तो ये कैसे होगा, देखो इसका सम और इसके सम, इन दोनों का स्क्वायर का सम करेंगे हम, साइड के स्क्वायर का सम। देखो कैसे होगा, ए बी दिया है 40 सेंटीमीटर, ए सी दिया है 41 सेंटीमीटर। बाय पाइथागोरस प्रॉपर्टी से क्या होगा, ए बी स्क्वायर, ये लेग्स का square plus B C square दूसरे लेग का स्क्वायर, इन दोनों का जो स्क्वायर होगा वो ए सी के बराबर होगा। हमें जो फाइंड आउट करना है हमें वो पहले लिखना होता है। हमें ये फाइंड आउट करना है लेग्स, तो लेग्स के साथ इस लेग का भी स्क्वायर हम ऐड करेंगे और राइट साइड में लिखेंगे हम हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर। तो ए बी हो गया 40 सेंटीमीटर, ये 40 सेंटीमीटर, बी सी, बी सी की जगह बी सी लिखेंगे, ए सी 41, इस ए सी की जगह 41। अब इसको हम इसका स्क्वायर करेंगे। देखो 40 का स्क्वायर कैसे करते हैं, 4 को 4 से मल्टीप्लाई करो 16, 0 का डबल हो जाएगा तो 1600 स्क्वायर सेंटीमीटर। बी सी की जगह बी सी स्क्वायर। इसका कैसे होगा, 41 का, 41 को 41 से यदि हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 1681 आएगा। वैसे भी जब हमें किसी एक संख्या का स्क्वायर मालूम हो तो दूसरे का स्क्वायर हम इजीली ज्ञात कर सकते हैं। 41 से पहली संख्या है 40, 40 का स्क्वायर हमें मालूम हो गया, अभी हमने निकाला था, बहुत ईजी है। तो 41 का कैसे निकालेंगे, जब उससे अगली संख्या का स्क्वायर निकालते हैं तो हमें क्या करना है कि 40 प्लस 41 इन दोनों का सम कितना होगा, 81। 81 प्लस कर दो 1600 में, तो ये स्क्वायर हो जाएगा 41 का। नेक्स्ट देखिए, और B C square is equal to 1681 square, ये 1600 स्क्वायर सेंटीमीटर राइट साइड में जाएगा, transpose to right hand side, ये इस साइड में आएगा, माइनस हो जाएगा। ये हम इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो आएगा 81 स्क्वायर सेंटीमीटर। ये बी सी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है तो 81 स्क्वायर सेंटीमीटर ये किसका स्क्वायर है, देखिए ये 9 का है, 9 को 9 से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो 81 आता है। अब यहाँ स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा तो और तो बी सी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 9 सेंटीमीटर। तो ये आप बी सी जो है यहाँ पर ये आ गया हमारे पास 9 सेंटीमीटर, जिसको हमें फाइंड आउट करना था, 9 सेंटीमीटर। अब इसका हमें क्या निकालना है, पेरीमीटर। अब हम पेरीमीटर बताते हैं आपको कैसे। देखिए length of rectangle A B C D 40 centimetre, breadth of rectangle A B C D 9 centimetre जो अभी अभी हमने मालूम किया है। अब पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, 2 ब्रैकेट के अंदर L plus B, L plus B, length plus breadth. Length कितना है 40 सेंटीमीटर, प्लस ब्रेड्थ कितना है 9 सेंटीमीटर। इन दोनों का सम जितना होगा वही सम इन दो साइड्स का होगा, इन दो साइड्स का, क्योंकि ये इसके इक्वल है, ये इस अपोजिट है ना साइड से अपोजिट है, तो ये 40 है, ये भी 40, ये 9 है, ये भी 9, इन दोनों का जो सम होगा वही सम इन दोनों का होगा। तो सम ऑफ फोर साइड्स कितना होगा, इन दोनों के सम का डबल। तो हम इन दोनों का सम कर रहे हैं यहाँ 40 सेंटीमीटर प्लस 9 सेंटीमीटर 49 सेंटीमीटर। ये बाहर 2 इसीलिए लगा हो, उसका डबल करेंगे, 2 से 49 को मल्टीप्लाई करेंगे 98 centimetre. This is the answer of this question. अब देखिए question number 8, the diagonal of a rhombus, समचतुर्भुज, rhombus means समचतुर्भुज, जिसकी ये फोर साइड्स इक्वल होती हैं, 1 2 3 4, लेकिन इसके डायगोनल जरूरी नहीं है वो इक्वल हों। तो इसके जो डायगोनल दिए हैं ये 16 सेंटीमीटर है, ए से लेके सी तक 16, and 30 centimetre, B से लेके डी तक है 30 सेंटीमीटर। फाइंड इट्स पेरीमीटर, इसका भी पेरीमीटर निकालने के लिए पहले हमें इसका साइड को फाइंड आउट करना है, इसकी एक भुजा निकालनी है। तो हम कैसे निकालेंगे देखिए solution. A B C D is a rhombus, diagonal A C 16 centimetre, A C 16 centimetre, diagonal B D, B से लेकर डी तक 30 सेंटीमीटर, ये लिखा हुआ 30, एरो लगा हुआ है 30, ये 16 है, एरो लगा है यहाँ से यहाँ तक। अब देखिए आगे, diagonal of rhombus bisect each other at a right angle. Bisect का मतलब होता है कि इसको दो बराबर भागों में बांटते हैं, इसके जो डायगोनल है, जैसे ये 16 है तो ये 8 सेंटीमीटर, यहाँ से लेकर यहाँ तक 8, यहाँ से लेकर यहाँ तक 8, तो ये इधर वाला पोर्शन हमने 8 सेंटीमीटर लिख दिया, इधर भी 8 सेंटीमीटर हो गया। बाइसेक्ट करते हैं दो बराबर भागों में, एंड राइट एंगल 90 डिग्री का एंगल बनेगा यहाँ पर, इस साइड भी, इस साइड भी, इस साइड भी, इस साइड भी। नाउ ओसी, तो ओसी की कितनी होगी length, one by two A C, A C का हाफ होगा, half of A C, one by two A C की जगह सिक्सटीन, टू से सिक्सटीन को हम डिवाइड करेंगे एट, तो एट सेंटीमीटर आएगा ओ सी। ओ डी, अब हमें ओ डी ज्ञात करना है, तो ओ डी क्या होगा, one by two of B D, इस बी डी, बी से लेकर डी तक इसका आधा करना है हमें, तो बी डी कितना है thirty centimetre, one by two multiply thirty, two से थर्टी को डिवाइड करेंगे फिफ्टीन, तो आएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर। ये आ गया आपका ओ डी, लिखा है अंदर ओ डी, ये अंदर वाला जो है ये ओ फिफ्टीन सेंटीमीटर है। अब आप इसके यहाँ देख रहे हैं ये एक राइट एंगल Triangle है। अब इसको फोकस कीजिएगा, इस राइट एंगल Triangle को, इसमें बेस है एट सेंटीमीटर, हाइट है फिफ्टीन सेंटीमीटर, जिसको हम परपेंडिकुलर मानेंगे, यहाँ इसको बेस मानेंगे, तो हमें निकालना है इसका हाइपोटेन्यूज, ये वाली भुजा डीसी, ये हमें मालूम हो जाएगा, तो ये रोम्बस की साइड होगी, फिर हम इसका पेरीमीटर निकालेंगे। देखिए in right angle DOC, DOC, O पर जो है ये राइट एंगल है, ओसी हो गया एट सेंटीमीटर एंड ओडी, ओ से लेके डी तक ये है फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब लिखेंगे देयरफॉर डीसी स्क्वायर, ये वाली भुजा निकालनी है हमें, hypotenuse DC, DC square is equal to OC square plus OD square. ये कैसे है, बाय पाइथागोरस प्रॉपर्टी, यही पाइथागोरस की प्रॉपर्टी यहाँ यूज होगी। डीसी स्क्वायर ये वाली भुजा है, ध्यान से देखिएगा, DC square OC square plus OD square. अब देखिए डीसी स्क्वायर, ओसी कितना है एट सेंटीमीटर, ओसी एट, ये देखिएगा ओसी एट, ओडी है फिफ्टीन, ओडी ये फिफ्टीन है, अब 8 को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे 64 आएगा, 15 को 15 से मल्टीप्लाई करेंगे 225 सेंटीमीटर आएगा। स्क्वायर मीन्स है उस संख्या को उसी से मल्टीप्लाई करना होता है। तो डीसी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आएगा डीसी, इन दोनों का सम आएगा 289 स्क्वायर सेंटीमीटर। 289 स्क्वायर सेंटीमीटर जो है वो 17 का स्क्वायर है। 17 को यदि हम 17 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है 289, 289। तो ये 17 आ गया। 289 को हम लिखेंगे 17 सेंटीमीटर ब्रैकेट के अंदर बाहर स्क्वायर। 17 सेंटीमीटर को 17 सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो 289 आएगा। तो यहाँ आप स्क्वायर से स्क्वायर को हम काटेंगे तो डीसी की वैल्यू कितनी होगी, 17 सेंटीमीटर। डीसी होगी ये वाली भुजा, यानी इस रोम्बस की भुजा अगर ये 17 है तो ये भी 17 है, ये भी 17 है, ये भी 17 है, क्योंकि all sides of rhombus are equal, इसके सभी भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। अब देखिए दस the side of rhombus आता है, इसकी जो भुजा है वो 17 centimetre, perimeter of rhombus side into 4, क्योंकि इसकी 4 साइड्स इक्वल होती हैं, इसे 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, 17 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई 4, 17 4 जा 68 centimetre. This is the answer. तो ये आपके 8 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। हम फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.